जब डाकू से साधु बने महर्षि वाल्मीकि, हम सब जानते हैं कि सबसे पहले महाकाव्य Ramayan महर्षि वाल्मीकि ने लिखा और देवी सीता को लव कुश के जन्म के समय अपने आश्रम में रखा। लेकिन क्या आपको मालूम है कि महर्षि वाल्मीकि साधु बनने से पहले डाकू थे और किसने डाकू से साधु बनने की राह दिखाई? यह सब हम आपको बताने वाले हैं इस Ramayan की कहानी में। पुरानी कहानी के अनुसार महर्षि वाल्मीकि का नाम रत्नाकर था। उनके पिता प्रचेता भगवान ब्रह्मा जी के पुत्र थे। बचपन में एक भीलनी स्त्री ने रत्नाकर को चुरा लिया और उसे पाला। भील परिवार के लोग जंगल से गुजरने वाले लोगों को लूटा करते थे। रत्नाकर भी अपने परिवार के साथ लोगों को लूटने लगे थे और जो आसानी से नहीं मानता था वे उसकी हत्या कर देते थे। एक दिन मुनि नारद जंगल से जा रहे थे। डाकू रत्नाकर ने उन्हें बंदी बना लिया और लूटने की कोशिश की। नारद जी ने उनसे बहुत प्यार से पूछा कि तुम ये लूटपाट क्यों करते हो? रत्नाकर ने उत्तर दिया कि मैं अपने परिवार को पालने के लिए यह सब करता हूं। नारद मुनि ने पूछा कि क्या तुम्हारा परिवार तुम्हारे इन पापों में भागीदार बनेगा? यह सुनकर रत्नाकर सोच में पड़ गए। उन्होंने मुनि को पेड़ से बांधा और इस प्रश्न का उत्तर जानने के लिए घर चले गए। जब यह प्रश्न उन्होंने अपने परिवार से पूछा तो सबने पापों में भागीदार होने के लिए मना कर दिया। लेकिन रत्नाकर ठहरे डाकू, उनके मुंह से राम राम की जगह मरा मरा शब्द निकल रहा था। तब नारद जी ने कहा कि तुम मरा मरा ही बोलो, इससे भी तुम्हें भगवान राम मिल जाएंगे। मरा का उल्टा राम ही होता है। जाप करते हुए रत्नाकर तपस्या करने लगे। वे तपस्या में इतने लीन हो गए कि दीमक ने अपना घर उन पर बना लिया। ब्रह्मा जी उनकी तपस्या से खुश हुए और दर्शन दिए। ब्रह्मा जी ने रत्नाकर के शरीर पर बाम्बी देखकर उनका नाम वाल्मीकि रखा। ब्रह्मा जी ने वाल्मीकि को Ramayan लिखने के लिए कहा। महर्षि ने एक पक्षी जोड़े को देखकर संस्कृत में श्लोक बोला। वे खुद आश्चर्य में पड़ गए। उनको आश्चर्य में देखकर नारद मुनि प्रकट हुए और बोले कि यह आपका पहला संस्कृत श्लोक है, आप Ramayan लिखनी शुरू करो। पहले संस्कृत श्लोक के बाद महर्षि वाल्मीकि ने संस्कृत भाषा में Ramayan लिखी और वह Ramayan Balmiki ramayan कहलाई।